यह देखो कितनी गंदगी निकल देखो दोस्तों पूरा घिस चुका है रहांकर जी दोस्तों यह नया वाला इस पॉकेट देखो आप इसके दाते देखो भाया यह यह बिल्कुल चम चम आता हुआ पीछे का इस पॉकेट गुला अलग बहुत बेकार लग देखने में नमश् चैन सेट बढ़ा है लास्ट आप मैंने जो चैन सेट चेंज कर रहा था मुझे पता नहीं मैंने कितने किलोमेटर पर चला कर रहा था और अभी 98,200 चल चुकी है मेरी बाइक और चैन सेट घराब हो चुका यह देख सकते हो आप यहां पर जब पैक चला रहा हूं जब पहले बिल्कुल सूपी चली ती काफी कहीं किलोमीटर तो बहुत स्पीड में और उपर से मेरे साथ एक पिलियन भीता जिसकी वज़े से यह दिक्कत होई आप लोगों की वी चैन वगड़ा ऐसे खराब ना हो तो उसको पर टाइम से लिग करते रहे मेरे को तो नुक्सान हो गया और बात ही आप दलवाना पड़ रहा है खर्चा आ गया आपको दिखाता हूं कैसे डलता है चेंसे जिसमें क्या है कैसी चीजे आपको बैक बर दिखा देता हूं खोल के चेंसे तो भाया बारिश भी हो चुकी है पता नहीं कैसे अपने आप यह अचानक से बारिश पड़ वह फुल गया इसका आगे वाला पैनल इसके अंदर आगे का इस पॉकेट लगा हूँ और अब देखो यहां पर कितनी गंदगी निगलेगी क्योंकि मैंने इसको क्लीन वगएरा करवाया इन यह देखो कितनी गंदगी निकल यह कितना जो है मैल इसके अंदर जबापड़ा जो फुरन देख देखो देखो दो उसको पुरा घिस चुका है आकल है है कि इसके इसके प्रेक पैड अंकल भी पीछे गिस गए है ठीक है है घिस गए खेजगेawi यह जो पिछय के पाशीन के इंदर लगती ये लगती है को मैं नी पता करता हूँ यहां पर मिल जाएगा नहीं जाती है थीक है नहीं फोले गली तो नहीं ही तो नहीं विली याप यहां पर शोली दुकांट नहीं है जांसे यह ले सकूंध की ड़ाले士 बाकिर या आगे यूट्यूब पर भी कर ले ना भाई आपका नाम किया है मेरे नाम सागर भी आप भी कर ले ना टिक है है लोगो ने भी सबस्क्राइब कर लिया अपना चैनल पाकी जो इसकी रबड नहीं मिलिया और ड्रेक्शू भी इसके घिस लें तो अभी निदलवादा मैं इतना बजट कि दोस्तों यह नहीं वाला इस पॉकेट देखो आप इसके दाते देखो एक नम नहीं है बिल्कुल एक नम बढ़िया है ना और वह बिल्कुल इस गया था लगाने लगाने वी इतना साथा ताम जाम पूलना पड़ा क्योंकि चेन के लौक शिस्टम नहीं है यह पिना लौक की चेन है तो इसलिए साथी से खोल ली पड़ी अगर लोक लगा हूँ अपकर ना साथा खोलने की जोरुत ने पढ़ती सीधा लौक खुला और अपना नहीं था वह चारव तरफ से बंद थी तो जैसे इसको सारा ताम जाम फुलना पड़ा यह हो रहा है अपना पैया और उधर हो रहा है पैट्रों से इसकी सफाई क्योंकि बहुत जादा गंद की जमी पड़ी थी जो है आपका चेंज से लगाए और बस खोड़ी सी चीजे बाकी रह गई है जो लगनी है यह पीछे का पैनल लगना बाकी यह लग रहा है और वी दो तीन चीजे जो भी पेच फूच पड़े हैं बहुत बहुत अब यह नहीं कर रहा हूं तो बहुत कहने कि अभी आइलिंग म आपको आना वाला भी चेंज सेट देख लो यह है इसका यह आगे वाला स्पॉकेट और यह दा इसका चेंज और यह पीछे का स्पॉकेट अच्छा अंकल जी धन्यवाद यह बिलागे मेरा बहुत कि देख है निकल यह तीन बज़ गहीं तीन बज़ गए पता ही निचला को बढ़ी है जब कि अधार रच और आधा यह गाई है अधार यह मदा यहाई तो भाईया चेन से डलवाने के बाद जो है स्मूथनेस जो है काफी अच्छी हो चुकी है पाई की मेरी आप लोग भी कह करते हैं लापर भाई मत किया करो चेन में ना चेन को लिप करते राकरो सूखी मत चलाया करो यार श Daligne करो शला है 16 कि इस वीडियो में इस व्लोग में attraction नेक्स व्लाग में अगर आपको में पसंदो们 है तो लाइक शाय कमेंट कर दीजेगा और अगर आप मेरी चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राब करें कि बैल आइकन जो दबा दीजेगा ताकि मेरी नई वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहें तो चला दोस्तों मिलते हैं नेक्स व्लॉग में तब तक के आपको चाय के लिए बाइ